हेलो दोस्तों, नमस्कार, जय हिंद। स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर visual art history with Nivi, जहां मिलती है चित्रकला से संबंधित संपूर्ण जानकारी। तो आज की वीडियो हमारी जो होने वाली है वो जोगीमारा की गुफाओं पर होने वाली है, जो भारत की प्रथम भित्ति चित्रों वाली गुफाएं हैं, जहां से भारत में भित्ति चित्रण का आरंभ होता है। इससे पहले की मौर्य काल तक की वीडियोस मैंने आपको अपने चैनल पर दे रखी हैं, अगर आपने नहीं देखी हैं तो चैनल पर जाके आप देख सकते हैं। अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को अंत तक देखिएगा ताकि आपको अच्छी अच्छी जानकारियां मिल सके। तो आइए शुरू करते हैं। तो जब बात आती है जोगीमारा की गुफाओं की, भारत की सबसे पहली भित्ति चित्रों वाली गुफाएं। अब सबसे पहले भित्ति चित्रण कहाँ हुआ है तो जोगीमारा में हुआ है। सबसे पहला शब्द और सबसे पहला वाक्य मैंने ये इसलिए कहा कि अब तक जो चित्रण हो रहा था वो शिला चित्रण हो रहा था। अब शिला चित्र और भित्ति चित्रों में इतना अंतर क्या है ये भी सबसे पहले जान लीजिए। देखिए, आदि मानव ने जो चित्र बनाए वो गुफाओं में बनाए, ठीक है, गुफाओं के अंदर बनाए और गुफाओं की दीवालों पर बनाए। हालांकि भित्ति चित्र भी दीवालों पर बनाए जाते हैं, लेकिन इनको जो धरातल था वो जैसा था उसी पर इन्होंने कोयला उठाया और चित्रण कर दिया, ठीक है। तो ये क्या हुआ कि ये रेखा चित्र हुए, ना कि भित्ति चित्र हुए। भित्ति चित्र बनाने के लिए किसी भी भित्ति को या दीवार को तैयार किया जाता है, चूना, गारा, खड़िया, भूसी, इन सबको मिलाकर उस पर कुछ परत लगाई जाती है। फिर एक पृष्ठभूमि तैयार करने के पश्चात उस पर रंगों से चित्रण किया जाता है, तो वो भित्ति चित्र कहलाता है। और गुफा चित्र या रेखा चित्र, क्योंकि अभी मैंने कहा कि सबसे पहले तो कहोगे मैम गुफाओं में भी बने, लेकिन वो शिला चित्र है, गुफा चित्र है, भित्ति चित्र नहीं है। तो ये चीज आप लोगों को याद रखनी है और ध्यान रखनी है। अब हम शुरू करते हैं जोगीमारा की गुफाओं के बारे में। जोगीमारा की गुफाएं 300 ईस्वी पूर्व की है, ठीक है। समय क्या है, अशोक कालीन है, मतलब मौर्य काल की है। ये मौर्य काल में भी किसके समय की है, अशोक की है। और ये कहाँ पड़ती है, अगर क्वेश्चन आता है तो ये छत्तीसगढ़ के अमरनाथ स्थान पर, छत्तीसगढ़ जिला है, अमरनाथ स्थान पर रामगढ़ की पहाड़ियों में पड़ती हैं। छत्तीसगढ़ राज्य है, सॉरी मैंने गलत बोला, छत्तीसगढ़ के अमरनाथ स्थान पर रामगढ़ की पहाड़ियों में। पहाड़ियां कौन सी है, रामगढ़ की पहाड़ियां हैं। स्थान कौन सा है, अमरनाथ है। नदी, ये नर्मदा नदी के उद्गम स्थल पर पड़ती है, जहां से नर्मदा नदी निकलती है वहीं पर ये आपकी जोगीमारा की गुफाएं पड़ती हैं। यहाँ मैंने एक तस्वीर दे रखी है, आप देख सकते हैं, कुछ इस तरीके की आपकी जोगीमारा की गुफाएं दिखती हैं और इनके अंदर यहाँ भित्ति चित्रण हुआ है। तो ये चीज आप लोगों को ध्यान रखनी है। ये गुफाएं पहले मध्य प्रदेश के सरगुजा रियासत में पड़ती थी। कई बार पूछ लेता है मध्य प्रदेश की सरगुजा रियासत में कौन सी गुफाएं पड़ती थी, या कई बार छत्तीसगढ़ ना दे पुराने आंकड़ों के आधार पर या पुराने डाटा के आधार पर, तो आपको सरगुजा रियासत याद रखनी। पहले ये पड़ती थी, पर वर्तमान में छत्तीसगढ़ राज्य के अमरनाथ स्थान पर रामगढ़ की पहाड़ियों में पड़ती हैं, यह भी आपको ध्यान रखना है। अब एक चीज और याद रखना कि छत्तीसगढ़ की गुफाएँ जो हैं, इनमें दो गुफाएँ हैं, एक दो गुफाएँ मुख्य हैं, जोगीमारा और सीताबोंगरा। इनके बारे में आगे बात करेंगे। तो जब हम बात करेंगे जोगीमारा की प्रमुख गुफाओं के विषय में, तो सबसे पहले आती है नंबर एक जोगीमारा, जिसके आधार पर पूरा नाम पड़ा है। दूसरी आती है सीता बोंगरा या बोगा लांगड़ा, ठीक है, इसका सीता बोंगरा या बोगा लांगड़ा नाम से ये दो गुफाएँ यहाँ पर प्रमुख गुफाएँ हैं, जिनके आधार पर पूरा चित्रण और ये सब निर्धारित किया गया है, या हम कह सकते हैं इन्हीं में हमको चित्र मिले हैं। सबसे पहले जो नंबर एक की गुफा है, पहले नंबर पर आती है जोगीमारा की गुफा। अब हम जोगीमारा गुफा के विषय में देखेंगे। इसके आकार की बात करें तो 10 गुणे छह गुणे छह है, मतलब 10 फीट इसकी लंबाई है, ठीक है, 6 फीट इसकी चौड़ाई है और 6 फीट इसकी ऊंचाई है। तो 10 गुणे छह गुणे छह कई बार ऊंचाई पूछ ली जाती है, कई बार लंबाई पूछ ली जाती है या चौड़ाई पूछ ली जाती है। अलग अलग याद रखना, लंबाई 10 फुट है, चौड़ाई 6 फुट है और ऊंचाई भी कितनी है, 6 फुट है। तो ये चीज आप लोगों को याद रखनी है, लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई, ये चीज आपको याद रखनी है ताकि आप भूले ना, ठीक है। चलिए, यहाँ से प्राप्त एक शिलालेख है, जहाँ इसमें एक शिलालेख में ऐसा मिला कि यह गुफा वरुण देवता का मंदिर थी। यहाँ पर वरुण देवता का निवास स्थान था, ऐसा इस गुफा के लेख से प्राप्त हुआ, इस लेख से पता चला। और इस पर जैन कला का प्रभाव था। ये मंदिर जो था इस पर जैन कला का प्रभाव था। गुफा के चित्र, अब जोगीमारा गुफा के चित्र किसने बनाए? सुतनुका देवदासी ने बनाए। और ये सारे चित्र जो हैं वियोग के प्रेम को दर्शाते हैं, वियोग और प्रेम को दर्शाते हैं। आप लोगों को पता होगा कि श्रृंगार रस जो है दो भागों में होता है। श्रृंगार रस दो भागों में होता है। यहाँ पर मैं इसलिए कह रही कि श्रृंगार प्रेम या रति स्थायी भाव को रखने वाला होता है। यहाँ एक होता है वियोग और एक होता है संयोग। तो संयोग श्रृंगार में मिलन की जो है चित्रण किए जाते हैं, वियोग में बिछोड़े हुए की व्याख्या की जाती है या उसका चित्रण किया जाता है। यहाँ पर जो है जोगीमारा में वियोग के चित्र हैं। कारण क्या है कि ऐसा माना जाता है कि यहाँ पर वरुण देवता का निवास स्थान था।
और एक रूपदक्ष देवीदीन और सुतनुका जैसी देवदासी यहाँ रहते थे। दोनों में विछोह होने के कारण दोनों को श्राप मिला और श्राप के कारण ये जो है जो है रूपदक्ष देवीदीन चला जाता सीता बोंगरा में और जोगीमारा में रहती है सुतनुका जो वियोग के चित्र बनाती है उसकी याद में या दुख में। तो यहाँ पर जो चित्र है किससे बने, किससे जुड़े हुए हैं, प्रेम से जुड़े हुए हैं, ये आपको याद रखना है। जब जोगीमारा की बात करेंगे तो जोगीमारा के चित्रों का विवरण जो है असित कुमार हलदार और समरेंद्र नाथ गुप्त ने एक अध्ययन किया, इनके चित्रों का विस्तृत अध्ययन किया और उसके बाद इनका विवरण प्रस्तुत किया और इन्होंने सात खंड बताए। कितने बताए? चित्रों के सात खंड बताए और वो कहा? छत पर बताए। इन्होंने चित्रों को सात खंडों में विभाजित किया और कहा कि यहाँ के चित्र सात खंडों में बने हुए हैं। किसने कहा? तो असित कुमार हलदार और समरेंद्र नाथ गुप्त ने इनका अध्ययन करने के पश्चात इन चित्रों को सात खंडों में विभक्त करते हुए लोगों के सामने प्रस्तुत किया। और ये खंडित अवशेष हैं, पूरे प्योर बने हुए चित्र नहीं है, एक सफ़ेद भित्ति चित्र पर बने हुए चित्र हैं। ऐसा कुछ लोगों ने माना कि ये चित्र दोबारा बनाए गए हैं, जो मूल चित्र थे वो छिप गए हैं। अब चित्रित छत को आयताकार खंडों में लाल रेखाओं से विभक्त किया गया था, जो इन्होंने सात खंडों की व्याख्या की है तो कुछ ऐसे इनको लाल रेखाओं से इन खंडों को मान लीजिए ऐसे ऐसे विभक्त कर दिया गया था कि इन खंडों में जैसे एक कहानी लेखन नहीं होता बच्चों की कहानी का पार्ट, तो कुछ इस तरीके से खंड विभाजित है जिनमें सातों खंडों के चित्र अलग अलग सात दृश्य बनाए गए हैं। कहाँ बनाए गए हैं? जोगीमारा गुफा में। अभी सीता बोंगरा की बात नहीं हो रही। तो आइए हम चित्र भी देख लेते हैं कौन कौन से हैं। अब ये नंबर वन का चित्र बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखना है। गजग्राह कथा ये कहाँ चित्रित है? प्रथम खंड में चित्रित है। और कहाँ? तो जोगीमारा की गुफा में। किस खंड में? प्रथम खंड में। और कहाँ? तो जोगीमारा में चित्रित है। दूसरा है वृक्ष के नीचे, ये स गलत टाइपिंग है, वृक्ष के नीचे विश्राम करते व्यक्ति लाल रंग से बनी आकृतियाँ। ये व्यक्ति है, एक व्यक्ति है जो पेड़ के नीचे आराम कर रहा है। एक पेड़ है जिसमें एक या दो पत्तियाँ हैं, बहुत कम पत्तियाँ हैं जो कि लाल रंग से बनाई गई हैं, बहुत कम पत्तियाँ और उसके नीचे एक व्यक्ति आराम कर रहा है। और ये लाल रंग से बनी हुई कुछ आकृतियाँ भी यहीं पर प्राप्त हुई हैं। ये द्वितीय खंड है जो आपके असित कुमार हलदार ने बांटा है। तीसरा है सफेद पृष्ठभूमि पर काली रेखाओं से एक बाघ का दृश्य है जिसमें कुमुदनी के पुष्प पर नृत्य करते युगल बनाए गए हैं। लिली या कुमुदनी के फूल पर नृत्य करते युगलों का दृश्य कहाँ मिला है? तो आपकी जोगीमारा की गुफा के तीसरे दृश्य में या तीसरे खंड में मिला है। तीसरे खंड में कुमुदनी पर नृत्य करते हुए युगल के चित्रण प्राप्त होते हैं। चौथा, अब आपने देखा था प्रागैतिहासिक काल में कुछ हमें चोंचदार पुरुष वाला वो तांत्रिक या ओझा जैसा चित्र एक आध स्थानों पर मिला था। यहाँ भी एक चोंचदार सिर पहने मनुष्य की आकृति चतुर्थ खंड में प्राप्त हुई है जोगीमारा की गुफा में। नृत्य गायन का दृश्य पंचम खंड में है, जिसे आप कह सकते हैं कि संगीत सभा के नाम से भी जाना गया है। तो नृत्य गायन का पंचम खंड में प्राप्त होता है और छठे खंड में रथों का अंकन है, यह भी याद रखना, बहुत सारे रथों को बनाया गया है छठे खंड में। और ग्रीक रथों के समान भवनों को सातवें खंड में चित्रित किया गया है जोगीमारा की गुफा में। तो इनमें सबसे ज़्यादा जो इंपॉर्टेंट चित्र है वो है गजग्राह कथा, वो याद रखिएगा। बाकी आपको एक नज़र देख लेनी है क्योंकि कई बार अलग से कुछ डाल दिया जाता है। इसके बाद जो दूसरी गुफा आती है वो है आपकी सीता बोंगरा या बोंगा लांगड़ा। इस गुफा में संभवतः देवदासियाँ रहती थी। अब यहाँ पर संभवतः लगा है, क्या संभवतः लगा है? तो यहाँ पर रूपदक्ष देवी दीन का भी वो माना जाता है, देवदासियों का भी माना जाता है, तो इस चीज़ को आपको ध्यान रखना पड़ेगा। तो इस इस गुफा के चित्र किसने बनाए? देवी दीन ने बनाए। मैं यहाँ पर बता दूँ कि कई बार ऐसा भी कह देते जोगीमारा के चित्र भी देवदीन के द्वारा मान लिए जाते हैं, लेकिन अगर स्पेशली सीता बोंगरा का आता है तो आप देवी दीन को ही लगाएँगे। यहाँ प्रेम प्रसंग से संबंधित चित्र बने हैं। यहाँ ये उल्लेखित नहीं है किसी भी किताब में कि संयोग है या वियोग है। जोगीमारा में तो वियोग है, लेकिन इसमें उल्लेखित नहीं है कि संयोग है अथवा वियोग है। चित्रण विषय क्या रहा अगर हम कहें सीता बोंगरा का, तो मानवाकृतियाँ, मछली और हाथी। मानवाकृतियाँ इन्होंने बनाई, मछली बनाया, हाथी बनाया, वही गजग्राह वाली कथा का ही कॉपी हम कह सकते हैं, कुछ ऐसे ही यहाँ पर चित्रण हुआ है, लेकिन इस स्पष्ट दिखाई नहीं देता क्योंकि यहाँ पर सब टूटा फूटा हुआ सा है। अब हम जोगीमारा में प्रयुक्त रंगों को देख लेते हैं। भाई इन्होंने गुफा में चित्रण करने के लिए किन रंगों का प्रयोग किया, तो अगर आ जाए कि कौन से रंग थे तो खनिज रंग थे। इससे पहले हमने जो देखा वो भूमिज रंग, जब प्रागैतिहासिक काल में देखते हैं तो भूमिज रंग या मिट्टी के रंग है। अब यहाँ खनिज रंग है। कौन कौन से? धरातल या पृष्ठभूमि, धरातल या पृष्ठभूमि ये सफ़ेद से बनाते थे, आप सभी को पता है सफ़ेद चूना से या खड़िया से प्राप्त होता है, तो ये भी खनिज रंग है, ठीक है। चूना या खड़िया से सफ़ेद रंग प्राप्त होता था। चित्र ये लाल से बनाते थे या हिरौंजी रंग से, चित्रों को लाल रंग से बनाते थे या हिरौंजी कलर भी एक गेरुआ सा कलर होता है, हिरौंजी कलर। आ, आपको मैं यहाँ पेंसिल में अगर होगा तो मैं दिखाऊँगी, कुछ इस तरीके का हिरौंजी कलर होता है। ये हिरौंजी कलर से या लाल रंग से बनाते थे तो ये चीज़ आप लोग ध्यान रखिएगा। या गेरुए से बनाते थे, गेरुआ रंग भी लाल में ही आता है। हाशिए इन्होंने पीले बनाए हैं, हाशियों के रेखांकन, हाशिए पीले बनाए हैं और इन्होंने रेखांकन काले रंग से किया है। कई बार पूछ ली जा, लिया जाता है जोगीमारा में हाशिए कैसे थे, क्योंकि यहाँ पर पीले थे, तो हाशिए कैसे? पीले और रेखांकन काले रंग से किया है, ये भी ध्यान रखना। एक और चीज सबसे इंपॉर्टेंट है कि जोगीमारा में सर्वप्रथम हरे रंग का प्रयोग किया गया है। आपको बता दूँ कि हरा रंग जो है मायरोवालम नामक फल से बनता था। वैसे तांबे के खनिज से भी हरा रंग प्राप्त होता है, लेकिन वो आपके अजंता की तरफ़ उधर बाद में मिलता है। यहाँ मायरोवालम नामक फल से हरे रंग का निर्माण किया जाता था और यहाँ जोगीमारा में प्रयोग किया गया है। एक गाना है मेरो बालम थानेदार, तो याद रखना ये यहीं से लिया होगा इन्होंने लाइन मायरो बालम। तो <laughs> जोगीमारा मायरो बालम से हरा रंग बनता था, ठीक है, ये चीज आपको ध्यान रखनी है। इसके बाद हम कुछ और जो हमारे जोगीमारा की गुफाओं से इम्पोर्टेंट बिंदु हैं, जो महत्वपूर्ण बिंदु हैं, जिन्हें ध्यान रखना है, जो वन लाइनर में आपके क्वेश्चन के रूप में आ जाते हैं, तो मैंने इनको एक एक लाइन में लिख दिया है जिनसे प्रश्न बनते हैं, तो इनको भी हम देखते चलेंगे। जोगीमारा के चित्रों की रचना शैली के बारे में अगर हम बात करें, सांची या भरहुत की बौनी आकृतियों के समान है। आप सभी को पता है सांची का स्तूप और भरहुत के स्तूप में कुछ बौनी आकृतियाँ बनी हुई हैं जो कि मूर्तियाँ हैं। क्या है? मूर्तियाँ हैं सांची और भरहुत की स्तूप में, उनसे ये संबंध रखती हैं, या हम कह सकते हैं संबंध नहीं, उनकी तरह है, उनकी नकल करती हुई ये बनी हुई है। आ, कारण क्या है, लगभग उसी टाइम पीरियड से ये कुछ उनसे प्रेरित रही हैं। चित्र जो है, इसके चित्र गुफा की छत पर मिले हैं। कई बार पूछा जाता है कि जोगीमारा की गुफा के चित्र कहाँ पर बने हैं, तो छत पर बने हैं, और किस पर बने हैं, तो सफेद पृष्ठभूमि पर। याद रखना, कहाँ पूछता है, ठीक है, कहाँ बने हैं तो छत है, और किस पर बने हैं, अगर सफेद पृष्ठभूमि दे रखा है तो सफेद पृष्ठभूमि लगाना है, ठीक है। तो ये चीज आपको ध्यान रखनी है, मुझे लगा ये बताना चाहिए। जोगीमारा में एक नियम का पालन हुआ है, आप लोगों को पता होगा कि चित्रण में कुछ नियम होते हैं, जैसे केंद्रत्व का नियम होता है, विकिरणन का नियम होता है, सम्मुखता का नियम होता है। तो जोगीमारा में सम्मुखता का नियम या ला फ्रंटलिटी लागू है। यहीं पर मैं बता दूँ, आगे अजंता में बताऊँगी, वहाँ पर ला सेंट्रलिटी लागू है। क्या लागू है? तो वहाँ पर ला सेंट्रलिटी लागू है और यहाँ आपका ला फ्रंटलिटी लागू है। फ्रंटलिटी, फ्रंटलिटी मतलब सम्मुखता का नियम, मतलब फेस को सामने से बनाया गया है। ये चीज आपको ध्यान रखनी है, ठीक है।
ये लॉ फ्रंटलिटी है जिसको सामने से बनाया गया। ये नियम कहाँ लागू है? आपके जोगीमारा में लागू है, ठीक है। चलिए, और केंद्रत्व का नियम मैं आपको अजंता की गुफाओं में समझाऊँगी, अजंता की गुफाएँ जब पढ़ाऊँगी तो उसमें समझाऊँगी, तो उसके लिए आपको सब्सक्राइब करना पड़ेगा ना, तभी तो देखेंगे। अब इसके बाद जब हम देखते हैं सर्वप्रथम भित्ति चित्रों का प्रारंभ कहाँ हुआ, तो जोगीमारा से ही माना जाता है। मैंने बता दिया भित्ति चित्रों में और शिला चित्रों में क्या अंतर है। भित्ति चित्रों को बनाने के लिए एक अच्छा, हम कह सकते हैं अच्छी पृष्ठभूमि, एक अच्छा टेक्सचर तैयार करना पड़ता है, जबकि शिला चित्रों में एक चौक उठाई और कहीं भी किसी भी पत्थर पर आपने चाहे जो कुछ उकेर दिया, रंग लगा दिए, वो शिला चित्र या गुफा चित्र कहे जाएँगे। भित्ति चित्रों के लिए आपको भित्ति तैयार करनी पड़ती है, चूना, पत्थर, ईंट, गारा, ये अलसी वगैरह सब मिला के तैयार करते थे। अजंता की गुफाओं की पूर्वज मानी जाती हैं आपकी जोगीमारा की गुफाएँ, क्योंकि भित्ति चित्र इसके बाद अच्छी स्थिति में आपको अजंता में ही मिलते हैं। तो यहाँ पर जब आप देखेंगे अजंता की गुफाओं की पूर्वज किन गुफाओं को माना जाता है, तो जोगीमारा की गुफाओं को माना जाता है। अच्छा, अब ये गुफाएँ बन गई, इनके विषय में पूरा डिटेल मिल गया, तो अब इनकी प्रतिलिपियाँ भी बनना ज़रूरी था, किसी ने बनाई भी होंगी। तो अब हम ये देख लेते हैं कि जोगीमारा की प्रतिलिपियाँ सन 1914 में या 1914 ईस्वी में असित कुमार हलदार व समरेंद्र नाथ गुप्त, ये वही असित कुमार हलदार और समरेंद्र नाथ गुप्त जिन्होंने इनकी अध्ययन के बाद व्याख्या प्रस्तुत की थी, जिन, जिन्होंने इसके चित्रों को सात खंडों में बांटा था। इसके अलावा मिस्टर बर्ड ने या अलग-अलग लोगों ने अलग-अलग भागों में इनका विभाजन किया है, तो ये चीज आपको याद रखनी है। लेकिन मिस्टर ब्लाक ने अलग इनका विभाजन किया है ना, लेकिन इनका विभाजन जो सब, सबसे ज़्यादा मान्य हुआ है। ये प्रतिकृतियाँ जो है पुरातत्व संग्रहालय नई दिल्ली में संग्रहित है। कौन सी प्रतिकृतियाँ? जो असित कुमार हलदार और समरेंद्र नाथ गुप्त ने बनाई थी। जोगीमारा पर जैन कला का प्रभाव है जो राय कृष्ण दास के अनुसार। अब राय कृष्ण दास ने कहा जोगीमारा पर जैन कला का प्रभाव है, लेकिन अगर आपके पास चार ऑप्शन हो कि जोगीमारा की गुफाएँ किस धर्म से संबंधित हैं और उनमें कोई भी ऑप्शन हो कि इनमें से कोई नहीं, ठीक है, कोई नहीं, ठीक है, तो आप उसमें लगाएँगे कोई नहीं। अगर प्रेम नहीं है, अगर आपको दिया जैन धर्म, बौद्ध धर्म, हिंदू धर्म और इनमें से कोई नहीं, तो आप इनमें से कोई नहीं लगाएँगे। अगर मान लीजिए जैन, बौद्ध, हिंदू, ईसाई दिया है तो आप जैन धर्म को चुन सकते हैं। यहाँ मैंने दोनों एंगल बता दिए हैं आपको कि किस स्थिति में आपको इसे चुनना है। अच्छा, तो कल का एक क्वेश्चन था जो पिछली वीडियो में, कल का हम क्या है कह सकते हैं, पिछली वीडियो में एक प्रश्न था और मैं उस प्रश्न को भी आज एक्सप्लेन कर देती हूँ। पिछली वीडियो में मैंने क्वेश्चन किया था ओसीपी क्या है, इसमें कई लोगों ने कमेंट करके बताया भी था ओसीपी क्या है। ओसीपी का फुल फॉर्म है ochre colour pottery, ochre colour पॉटरी मतलब गौरिक मृदभांड, ठीक है, हिंदी में कहें तो गौरिक मृदभांड, गौरिक मृदभांड। अब इन ये संबंध किससे रखते हैं? तो ये संबंध रखते हैं ताम्र पाषाण काल से। ताम्र पाषाण काल में जो पात्र मिले वो ओसीपी या ऑकर कलर पॉटरी या गौरिक मृदभांड कहे गए, ठीक है। ताम्र पाषाण काल से ये संबंध रखते हैं। और यहाँ पर मैं बता दूं, कुछ लोगों ने इसका आंसर बिल्कुल विस्तृत दिया था, लेकिन मुझे लगा इसको एक्सप्लेन कर देना चाहिए। ये गेरुए रंग या लाल रंग के पात्र होते थे। इनकी खोज सन 1950 में आपके बीवी लाल ने की थी, यह भी आपको याद रखना है। बीवी लाल जो थे, बीवी लाल, ठीक है, जिनका पूरा नाम ब्रजवासी लाल था। तो ये ब्रजवासी लाल जो थे आपके, ठीक है, ये इन्होंने 1950 ईस्वी में ओसीपी की खोज की थी, ऑकर कलर पॉटरी की खोज की थी। इसी के साथ कुछ और पात्रों के विषय में मैं यहाँ पर बता दूं ताकि आपको कोई भी कंफ्यूजन ना हो। वैसे एक पात्र मैं छोड़ के जाऊंगी जिसको आपको बताना है, आरबीडब्ल्यू, आरबीडब्ल्यू जिसकी फुल फॉर्म है रेड ब्लैक वेयर, वेयर मतलब लाल काले मृदभांड। लाल काले मृदभांड ये किस काल से संबंध रखते हैं? तो लाल काले मृदभांड सिंधु सभ्यता से संबंध रखते हैं, ये आपको याद रखना है, क्योंकि जब हम देखेंगे यहाँ पर लाल पात्रों पर काले रंग से कारीगरी की गई थी, तो आरबीडब्ल्यू जो है रेड ब्लैक वेयर, ये आपके सिंधु सभ्यता से संबंध रखते हैं। ओसीपी मैंने आपको बता दिया, ऑकर कलर पॉटरी आपके ताम्रपाषाण काल से संबंध रखते हैं। यहाँ पर बता दूं PGW, PGW painted grey ware, painted grey ware ये किससे संबंध रखते हैं? तो ये आपके उत्तर वैदिक काल से संबंध रखते हैं। और ये आपको याद रखना है क्योंकि कई बार आपसे फुल फॉर्म पूछ लेगा तो आपको कंफ्यूजन हो जाएगा या समय पूछ लिया तो आपको कंफ्यूजन हो जाएगा। यह भी पात्र थे मतलब पेंटेड धूमिल कह सकते हैं, मृदभांड चित्रित धूसर धूसर मृदभांड जो उत्तर वैदिक काल से संबंध रखते हैं पीजीडब्ल्यू। अब यहाँ पर आज का जो क्वेश्चन है, आज का जो प्रश्न है एन बी पी डब्ल्यू क्या थे और इनकी फुल फॉर्म क्या है, ये किस काल से संबंध रखते हैं? अगर आपने मेरी पिछली वीडियोस देख रखी हैं तो ये आप बता देंगे, आपको आंसर करना है। और अगर नहीं कर पा रहे तो या तो पिछली वीडियोस देखिएगा, नहीं तो कमेंट में आप कर कह के बताइएगा कि इनकी फुल फॉर्म बता दीजिए मैम, तो मैं आपको बताने की कोशिश करूँगी एनबीपीडब्ल्यू की फुल फॉर्म क्या है और ये किस काल से संबंध रखते हैं, आपको बताना है। तो अंतिम पॉइंट या अंतिम बिंदु हम फिर से दोहराते चलेंगे कि जोगीमारा के चित्र प्रेम से संबंधित थे। ठीक है, कई बार क्वेश्चन आता है कि जोगीमारा के चित्र किससे संबंधित थे, तो याद रखना जोगीमारा की गुफाओं के चित्र प्रेम से संबंधित थे, किसी धर्म से संबंधित नहीं थे। मैंने बता दिया, अगर ऑप्शन में ये ना हो तो आप लगा सकते हैं जैन धर्म, क्योंकि रायकृष्ण दास ने माना है। ये है हमारी कुछ जोगीमारा की गुफाएँ, ये है सीढ़ियाँ जहाँ से हम जोगीमारा की गुफाओं के अंदर एंटर करते हैं। और आप देख सकते हो छह फुट ऊंचाई है, मतलब मनुष्य के बहुत करीब है। लंबा चौड़ा इंसान हो या अमिताभ बच्चन जी हो तो अंदर <laughs> जाने में दिक्कत होगी, झुक के जाए। ये हमारी जोगीमारा की गुफाएँ हैं। फिलहाल के लिए आज हम इतना ही रखते हैं। एक क्वेश्चन और आपके लिए छोड़ के जाते हैं कि जोगीमारा की गुफा चित्रों की प्रतिलिपियाँ किसने बनाई थी और कब बनाई थी, आपको आंसर देना है। अगर आपने वीडियो पूरी देखी है तो मुझे पता चलेगा कि आपने पूरी वीडियो देखी है और आपने आंसर दिया है। आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। जानकारी अच्छी लगती है तो लाइक कर दिया करिए और कमेंट कर दिया करिए, हमारा भी थोड़ा उत्साहवर्धन हो जाता है। Thanks for watching.